हेलो स्टूडेंट्स, इस वीडियो लेसन में आपका बहुत बहुत स्वागत है। और इस वीडियो लेसन में हम बात करने वाले हैं उन दो सॉफ्टवेयर की जिसकी हमें इस कोर्स में ज़रूरत पड़ने वाली है। दोस्तों, JavaScript को सीखने के लिए और JavaScript के कोड को रन करने के लिए हमें दो तरह के सॉफ्टवेयर चाहिए होंगे। पहला जो सॉफ्टवेयर होगा वो हमारा होगा एक कोड एडिटर, जहाँ पे हम अपना एक कोड लिख सकें। सो दोस्तों, जो आपका कोड एडिटर होता है वो एक ऐसा सॉफ्टवेयर होता है जहाँ पे प्रोग्रामर्स अपने प्रोग्राम को लिखते हैं। और दूसरा जो हमें सॉफ्टवेयर चाहिए वो होगा एक ब्राउज़र, क्योंकि JavaScript को रन करने के लिए हमें कोई कंपाइलर या फिर किसी इंटरप्रेटर की ज़रूरत नहीं होगी, हमें सिर्फ और सिर्फ एक ब्राउज़र की ज़रूरत होगी। तो चलिए सबसे पहले हम एक बात कर लेते हैं उस कोड एडिटर की जिसका हमें यूज़ करना है। आजकल बहुत सारे कोड एडिटर अवेलेबल हैं, लेकिन मैं इस कोर्स में विजुअल स्टूडियो कोड यूज़ करने वाला हूँ। मैं पर्सनली विजुअल स्टूडियो कोड अपने सभी प्रोडक्शन एप्लीकेशन के लिए यूज़ करता हूँ, इसीलिए मैं इस कोर्स में भी विजुअल स्टूडियो कोड यूज़ करने वाला हूँ। अगर आपको भी विजुअल स्टूडियो कोड यूज़ करना है तो आप code dot visual studio dot com पर आ जाओ, आप इस यू आर एल पे आ जाओ और वहाँ से आप इस डाउनलोड बटन पे क्लिक करोगे तो वो आपके सिस्टम के लिए डाउनलोड कर देगा। अगर आप एक मैक यूज़ कर रहे हो मेरी तरह तो यहाँ पे आपको डाउनलोड फॉर मैक का ऑप्शन मिलेगा। अगर आप विंडोज़ यूज़ कर रहे हो तो आपको डाउनलोड फॉर विंडोज़ का ऑप्शन मिलेगा। और अगर आप एक लिनक्स यूज़ कर रहे हो, एक लिनक्स सिस्टम यूज़ कर रहे हो तो आपको डाउनलोड फॉर लिनक्स मिलेगा। जो भी हो, अगर आपको ये विजुअल स्टूडियो कोड यूज़ करना है तो आप इस यू आर एल पे जाओ और यहाँ पे जो भी बटन होगा, जो भी होगा, आप उस पर क्लिक करो और उसे डाउनलोड करो और डाउनलोड करने के बाद आप उसे इंस्टॉल कर लो अपने सिस्टम में। अगर आपको विजुअल स्टूडियो कोड यूज़ नहीं करना है तो एक दूसरा कोड एडिटर है जिसका नाम है एटम। ये भी बहुत ही पॉपुलर है। अगर आपको एटम को यूज़ करना है तो आप एटम डॉट आई ओ पे आ जाओ, इस यू आर एल पे, ये रही एटम डॉट आई ओ। और इस यू आर एल पे आने के बाद अगर आप इस बटन पे क्लिक करोगे तो ये आपके सिस्टम के लिए सूटेबल इंस्टॉलर डाउनलोड कर देगा। और अगर आपको ये विजुअल स्टूडियो कोड या फिर ये एटम दोनों में से कोई भी यूज़ नहीं करना है तो एक और एडिटर है जो कि बहुत पॉपुलर है और उसका नाम है सबलाइम टेक्स्ट। सबलाइम टेक्स्ट अगर आपको डाउनलोड करना है तो आप सबलाइम टेक्स्ट डॉट कॉम पर आओ और वहाँ से डाउनलोड कर लो। और अगर आपको इन तीनों में से कोई भी यूज़ नहीं करना है तो एक और ऑप्शन है जो कि बहुत पॉपुलर है, उसका नाम है, उस एडिटर का नाम है ब्रैकेट्स। तो ब्रैकेट्स को डाउनलोड करने के लिए आप ब्रैकेट्स डॉट आई ओ पे आ जाओ और वहाँ से आप इसे डाउनलोड कर लो। लेकिन इस कोर्स में मैं विजुअल स्टूडियो कोड ही यूज़ करने वाला हूँ और मैं रिकमेंड करूँगा कि आप लोग भी विजुअल स्टूडियो कोड ही यूज़ करो।
चलिए, ये तो बात हो गई हमारी एक Code Editor की। अब हमें एक ब्राउज़र चाहिए। नॉर्मली आपके सिस्टम में इंटरनेट एक्सप्लोरर या फिर सफारी या फिर एज इंस्टॉल होगा, लेकिन हमें एक अच्छा ब्राउज़र चाहिए। तो एक अच्छा ब्राउज़र कौन सा होगा? नॉर्मल सी बात है, क्रोम ब्राउज़र। अगर आपको क्रोम इंस्टॉल नहीं करना है तो कोई बात नहीं, आप मोजिला फायरफॉक्स भी इंस्टॉल कर सकते हो। लेकिन मैं प्रेफर करूंगा और मैं आपको रिकमेंड भी करूंगा कि आप गूगल क्रोम डाउनलोड करो, अगर आप में पहले से इंस्टॉल नहीं है तो। आप सबसे पहले अगर आपको क्रोम डाउनलोड करना है तो आप गूगल पे जाओ और आप फिर डाउनलोड क्रोम सर्च करो। और इसे सर्च करने के बाद ये जो आपको गूगल डॉट कॉम का जो लिंक मिलेगा, आप वहाँ पे क्लिक करना और वहाँ से आप इसे डाउनलोड कर लेना। गूगल क्रोम बहुत ही अच्छा ब्राउज़र है और इसमें हमें कुछ फीचर्स मिलेंगे जो कि पहले से ही इसमें इंस्टॉल है, इनबिल्ट है, जिसका यूज़ करके हम अपना कोड को यहाँ पे रन कर सकते हैं। तो आप जाओ और इन दोनों सॉफ्टवेयर को आप विजुअल स्टूडियो कोड और गूगल क्रोम को अपने में इंस्टॉल करो और फिर हम अगले वीडियो में अपना JavaScript का पहला कोड लिखेंगे।